स्वागत है आप सभी के एक नई वीडियो के अंदर। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लिस्ट टैग्स के बारे में। लिस्ट टैग्स क्या होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं एंड कैसे हम लोग इनको यूज़ कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम लोग इन सारी चीज़ों के बारे में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, डॉक्यूमेंटेशन पे जाते हैं एंड उधर से पढ़ना शुरू करते हैं एंड उनको यूज़ करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लिस्ट्स नाम की डॉक्यूमेंटेशन पे चले जाएंगे एंड यहाँ पे हम लोगों को बेसिकली इनकी डेफिनेशंस देखने को मिलेंगी, आप लोगों को डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिस्ट देखने को मिलेंगी। यहाँ पे सबसे पहले जो टाइप हमारे पास होता है वो होता है अनऑर्डर्ड HTML लिस्ट। इनको हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, इनको डिफाइन करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं यूएल टैग का। यूएल टैग क्या होता है, अनऑर्डर्ड लिस्ट वाला टैग। अगर आप लोगों को अनऑर्डर्ड लिस्ट को डिफाइन करना है तब आप लोग यूएल टैग का यूज़ करते हो। अगर आप लोगों को अपनी वेबसाइट के अंदर बुलेट पॉइंट्स का यूज़ करना है तब आप लोग यूएल टैग का यूज़ करते हो। अगर आप लोगों को नंबरिंग दिखानी है तब आप लोग ऑर्डर्ड लिस्ट का यूज़ करते हो, जो कि है ओएल टैग। ओएल टैग के अंदर आप लोगों की ऑर्डर्ड लिस्ट होती है, यूएल टैग के अंदर आप लोगों की अनऑर्डर्ड लिस्ट होती है। इन लिस्ट्स का मतलब क्या होता है, अगर आप लोगों को कुछ भी आइटम्स को डिफाइन करना है उन सारे आइटम्स को आप लोग इन टैग्स के अंदर डिफाइन कर सकते हो एंड उसके थ्रू आप लोग अपनी वेबसाइट के ऊपर ऐसा कुछ एक स्ट्रक्चर डिफाइन कर सकते हो, आप लोग कुछ ऐसा स्ट्रक्चर अपनी वेबसाइट के ऊपर डिस्प्ले कर सकते हो। तो ये बातें कहने में तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, लेकिन हम लोग इसको यूज़ करके देखेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग एक यूएल टैग को क्रिएट करेंगे एंड इससे पहले हम लोग क्या करते हैं, इस वाले सारे ऊपर वाले कोड को कमेंट आउट कर देते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, कमांड स्लैश का यूज़ करूँगा, जिसके थ्रू जो भी मेरा सारा कोड है वो कमेंट आउट हो जाएगा। इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, यूएल टैग को डिफाइन करेंगे। यूएल टैग को हम लोग डिफाइन करेंगे एंड इसके अंदर हम लोगों को लिस्ट आइटम्स डिफाइन करनी पड़ेंगी। तो लिस्ट आइटम्स को डिफाइन करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं एल I tag का। एल I tag क्या होता है बेसिकली, अगर आप लोगों को एक अनऑर्डर्ड लिस्ट बनानी है, उस लिस्ट की हर एक एलिमेंट को स्पेसिफाई करने के लिए हम लोग एल I tag का यूज़ करते हैं। तो एल I tag को यूज़ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले कुछ भी डेटा यहाँ पे डालते हैं। तो डेटा वन, उसके बाद मैं इसको कॉपी पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे कॉपी करूँगा मैं इसको, कॉपी पेस्ट पेस्ट, ठीक है, मैंने इसको चार बार पेस्ट कर दिया। मैं यहाँ पे data one, data two, data three, data four यहाँ पे कर दूंगा। उसके बाद मैं इसको सेव करता हूँ एंड देखते हैं कि हम लोगों की वेबसाइट पे क्या दिख रहा है। यहाँ पे हम लोगों को एक अनऑर्डर्ड लिस्ट देखने को मिल रही है, जो कि हम लोग चाहते थे। हम लोगों ने डॉक्यूमेंटेशन के अंदर भी इसको सिमिलरली देखा था कि यहाँ पे अगर हम लोगों को एक अनऑर्डर्ड लिस्ट को डिफाइन करना है तो उस चीज़ के लिए हम लोग यूएल टैग का यूज़ करते हैं। तो ये चीज़ आप लोग यहाँ से सिमिलरली सीख सकते हो। यहाँ पे हम लोगों ने यूएल टैग का यूज़ किया तो यहाँ पे हम लोगों को जो भी अनऑर्डर्ड लिस्ट है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो पा रही है। वैसे ही हम लोगों के पास ओएल टैग भी होता है। ओएल टैग को यूज़ करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ओएल लिखेंगे एंड उसके बाद इस चीज़ को एंटर मार देंगे। इसके अंदर भी हम लोग सेम डाटा डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं इसको क्या करूँगा, कॉपी करूँगा एंड इसको पेस्ट करूँगा। इसके अंदर हम लोग डेटा की जगह इसको आइटम कर देते हैं। मैं इसको मल्टीपल सेलेक्ट करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, कमांड D दबा रहा हूँ, जिसकी वजह से मेरे मल्टीपल सेलेक्ट हो पा रहे हैं। इसको आइटम कर दूंगा, जिसके थ्रू जो भी मेरे चेंजेस हैं वो सारे डायरेक्टली एक ही बार में मैं कर पा रहा हूँ। तो ये थोड़ी सी कोडिंग की क्विक टेक्निक्स हैं जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए अगर आप लोग अपने जो भी टाइम को थोड़ा सा सेव करना चाहते हो। बाकी ये चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप लोगों को अगर HTML सीखना है तो ये चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग इसको सेव करोगे एंड आप लोग देख पाओगे कि अच्छा अगर मेरे को वन टू थ्री फोर के थ्रू दिखाना है तो मैं HTML के अंदर इसको ऐसे दिखाऊंगा। अगर मैं ऑर्डर्ड लिस्ट का यूज़ करूंगा तब मेरा वन टू थ्री फोर वहाँ पे लिखा हुआ आएगा। अगर मैं अनऑर्डर्ड लिस्ट का यूज़ करूंगा तो वहाँ पे बुलेट पॉइंट्स बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएंगे। तो ये है हमारे पास डिफरेंस अनऑर्डर्ड लिस्ट में और ऑर्डर्ड लिस्ट में। अगर आप लोग डॉक्यूमेंटेशन पे जाके पढ़ोगे कि unordered list start with U L tag, each list item start with L I tag. तो यहाँ पे इसकी बेसिक से डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है, the list items will be marked with bullets by default. तो यहाँ पे जो भी आप लोगों की बुलेट लिस्ट है वो बाय डिफॉल्ट क्रिएट होगी अगर आप लोग यू एल टैग का यूज़ करोगे। उसके बाद ऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर आप लोगों के नंबर्स मार्क हो जाएंगे बाय डिफॉल्ट। उसके बाद हमारे पास एक और टाइप की लिस्ट होती है जिसका हम लोगों ने रिसेंटली यूज़ करना शुरू किया है, जो कि है description list. Description list basically क्या होती है? डिस्क्रिप्शन लिस्ट को यूज़ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, डी एल टैग का यूज़। जैसे हम लोग यू एल का यूज़ कर रहे थे, ओ एल का यूज़ कर रहे थे, वैसे ही डी एल का यूज़ भी हम लोग करते हैं। अब इस डी एल टैग के अंदर अगर मैं आप लोगों को डॉक्यूमेंटेशन के अंदर दिखाऊं तो अगर आप लोगों को लिस्ट्स के अंदर कुछ एक ऐसा डेटा डिफाइन करना है जिसकी एक टर्म भी है एंड उसकी एक वैल्यू भी है, तो अगर आप लोगों को की वैल्यू पेयर्स यहाँ पे दिखाने हैं तब आप लोग डिस्क्रिप्शन लिस्ट का यूज़ कर सकते हो। बेसिकली यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस कोड को कॉपी पेस्ट करेंगे एंड इसको डिस्प्ले करके समझेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको क्या करता हूँ, इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, जिसके थ्रू जो भी हमारा डेटा है वो हम लोगों को लाइव दिखेगा। इसको सेव करता हूँ एंड देखते हैं कि हमारी वेबसाइट के अंदर क्या दिख रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि हम लोगों ने जो भी डेटा डी टी के अंदर डिफाइन किया, जैसे कि हम लोगों ने कॉफी यहाँ पे डी टी के अंदर लिखा, डी टी मतलब डेटा टर्म। डेटा टर्म के अंदर हम लोग वो वैल्यू डिफाइन करते हैं जिसको हम लोगों को डिस्क्राइब करना होता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने डी टी के अंदर कॉफी का यूज़ किया एंड डी डी के अंदर हम लोगों ने इसकी डिस्क्रिप्शन दी है। तो अगर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन वाला टेक्स्ट यहाँ पे लिखना है, डिस्क्रिप्शन वाली लिस्ट यहाँ पे बनानी है, तो आप लोग डी एल टैग का यूज़ करोगे। डी एल टैग के अंदर आप लोगों के जो भी ये वाले टैग्स हैं ये आप लोगों के सब्सिक्वेंटली यूज़ हो रहे होंगे। आप लोगों को यहाँ पे डेटा टर्म और डेटा डिस्क्राइब करने वाली टर्म दोनों यहाँ पे डिफाइन करनी पड़ेंगी सब्सिक्वेंटली। एंड इस चीज़ के थ्रू हम लोगों के पास एक ऐसा स्ट्रक्चर यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो आप लोग अगर किसी की भी डेफिनेशंस अपनी वेबसाइट के अंदर यूज़ कर रहे हो, अगर आप लोगों की एक एजुकेशनल वेबसाइट है एंड आप लोग डेफिनेशंस बताना चाहते हो वहाँ पे, तब आप लोग डिस्क्रिप्शन लिस्ट का यूज़ कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन लिस्ट ज़्यादा यूज़ नहीं की जाती है हमारी वेबसाइट्स के अंदर, लेकिन ये चीज़ एक नया टॉपिक है तो आप लोगों को पता होना चाहिए। आप लोगों को एच टी एम एल फाइव के लेटेस्ट वर्जन के साथ अपडेटेड रहना चाहिए। आप लोगों को पता होना चाहिए कि एच टी एम एल के अंदर नया क्या आया है एंड क्या क्या चीज़ें आप लोग यूज़ कर सकते हो। आप लोगों का टाइम बहुत ज़्यादा सेव कर सकती हैं ये वाली चीज़ें। तो ये थी हमारे पास लिस्ट। अब अगर आप लोग चाहो तो आप लोग नेस्टेड लिस्ट का भी यूज़ कर सकते हो, अगर आप लोग चाहो तो। अगर मैं इसको कॉपी करता हूँ एंड इस चीज़ को मैं यहाँ पे इसके बाद पेस्ट कर देता हूँ, इससे क्या होगा, अगर मैं इसको सेव करता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा, इस चीज़ के अंदर जो ये डेटा लिख रही थी, डेटा वन लिख रहा था, डेटा टू लिख रहा था, अब इस चीज़ के अंदर इसने एक ऑर्डर्ड लिस्ट भी क्रिएट कर दी है। तो इसी डेटा का पार्ट बन चुकी है हमारे पास एक अनऑर्डर्ड लिस्ट भी। तो अगर आप लोग देख पा रहे होगे यहाँ पे सबसे पहले एक यू एल टैग का हम लोगों ने यूज़ किया जो कि एक पेरेंट एलिमेंट है। उसके अंदर हम लोगों ने बहुत सारी लिस्ट आइटम्स का यूज़ किया जो कि हम लोग डेटा यहाँ पे डिफाइन कर रहे थे।
उसके अंदर हम लोग एक अलग से ऑर्डर्ड लिस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं अगर हम लोग नेस्टेड लिस्ट का यूज़ करना चाहते हैं तो। ये चीज़ बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है अगर आप लोग हेडर्स क्रिएट कर रहे होते हो, आप लोग टॉप नेविगेशन बार्स क्रिएट कर रहे होते हो, उन चीज़ों के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है ये वाली चीज़। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि आप लोग नेस्टेड लिस्ट भी क्रिएट कर सकते हो।